आइए मिलते हैं कैमूर जिला जिला के जाने माने शिक्षक बिहार राज्य प्राथमिक शिक्षक संघ गोप गुट के जिला अध्यक्ष कामरेड अब्दुल मन्नान शाह से। इनसे आज रूबरू होते हैं। चलते फिरते आज मैं विनोद कुमार राम चलते फिरते इनके यहाँ पहुँचा हूँ और इनसे कुछ शिक्षा विभाग पर व्याप्त भ्रष्टाचार के खिलाफ कुछ सवाल करना है। ये शिक्षक भी हैं और समाज के लिए और शिक्षा के लिए हमेशा आंदोलन में कार्यरत रहे हैं। आज इनसे मिलते हैं। इनसे एक सवाल है, दो सवाल करेंगे। पहला सवाल है, कैमूर कैमूर ज़िले के शिक्षा विभाग में व्याप्त भ्रष्टाचार है, पर क्या कहना है, कहना चाहेंगे आप?
शिक्षा विभाग में कैमूर जिला का जिला शिक्षा अधीक्षक, जिला शिक्षा पदाधिकारी का कार्यालय भ्रष्टाचार में संलिप्त है। यहाँ पर सबसे पहले तो हम ये बताना चाहेंगे कि यहाँ पर जो जिला कार्यक्रम पदाधिकारी जो शिक्षा विभाग में कार्यरत हैं, वे सभी भ्रष्ट हैं और जिला शिक्षा पदाधिकारी भी भ्रष्ट हैं। जिला शिक्षा पदाधिकारी के भ्रष्टाचार का प्रमाण इस बात पर भी लगाया जा सकता है कि ये अपने जीवन काल में चार बार कैमूर जिला में सेवा कर चुके हैं और बार बार ट्रांसफ़र करा करके यहीं आते हैं। और दूसरा भ्रष्टाचार का प्रमाण ये है कि शिक्षा विभाग में विभिन्न प्रकार के विभागों का बंटवारा नियमानुसार नहीं किया गया है। पहली बात तो स्थापना पदाधिकारी होते हैं, जिला कार्यक्रम पदाधिकारी स्थापना, इसका विभाग जो है दयाशंकर सिंह को जिला शिक्षा पदाधिकारी के द्वारा दिया गया है, जो सभी कार्यक्रम पदाधिकारियों में कनीय है। इसके बाद दूसरे कनीय पदाधिकारी को सर्व शिक्षा का विभाग सौंपा गया है, जबकि नियम ये बताता है और विभागीय पत्र ये बताते हैं कि जो सबसे वरीय जैसे जदुवंश राम हैं, उनको स्थापना का प्रभार मिलना चाहिए। दूसरे नंबर पर जो है विजय कुमार हैं, जिनको सर्व शिक्षा का प्रभार मिलना चाहिए।
और इन सारी नियमों का उल्लंघन करते हुए, घोर अनियमितता करते हुए इन्होंने जो है बरिए के पद पर कनिए को और कनिए के पद पर बरिए को प्रभार सौंप चुके हैं। इसका व्यापक जो है प्रभाव शिक्षा और शिक्षकों पर पड़ रहा है। कार्यालयों में भ्रष्टाचार है, कोई भी कार्य बगैर पैसे के नहीं होते। अनावश्यक तौर पर बीओ से मिल करके डीपीओ स्थापना द्वारा शिक्षकों को सस्पेंड किया जा रहा है। जैसे मैं उदाहरण स्वरूप भगवानपुर प्रखंड के मशही उत्क्रमित मध्य विद्यालय के प्रधानाध्यापक सुदामा दुबे को सस्पेंड किया गया है, जबकि उनकी तबीयत खराब थी और उन्होंने छुट्टी ग्रांट करके अध्यक्ष से सीएल पर थे, लेकिन फिर भी मात्र इसी कारण से उनको सस्पेंड कर दिया गया। दूसरा उदाहरण देना चाहूँगा, उत्क्रमित मध्य विद्यालय पतेरी चांद के एक शिक्षक हैं, जिनका किसी कारणवश छः महीने का वेतन बंद था और आज भी बंद है। वेतन चालू किए गए छः माह हुए और उनका विपत्र भी बनकर छः माह से तैयार है। उसमें दो माह का वेतन भुगतान डीपीओ स्थापना द्वारा किया गया है और चार माह का वेतन भुगतान करने के लिए जो है सात परसेंट कमीशन की मांग की जा रही है। इस तरह से पूरे ज़िले में शिक्षक त्रस्त हैं और भ्रष्टाचारियों का बोलबाला है, दलाली चरम सीमा पर है।
आपका संगठन बिहार राज्य प्राथमिक शिक्षक संघ गोप गुट कैमूर भ्रष्टाचार को रोकने के हेतु क्या कर रहा है?
हम लोग इसके संबंध में डीएम को आवेदन दिए हैं, उनसे मिले थे हम लोग छब्बीस बारह को। उस आवेदन को कूड़दान में डाल दिया गया, इसलिए कि त्वरित गति से डीएम साहब का जो है ट्रांसफ़र हो गया था, दूसरे डीएम साहब आए हैं। छः तारीख को उनको आवेदन दिया गया था कि भ्रष्टाचार को कैसे रोका जाए। अब देखा जा रहा है कि ये डीएम क्या करते हैं। अगर इस पर सुनवाई नहीं होती है तो हम जो है मुख्य सचिव, शिक्षा सचिव, डायरेक्टर, बड़े विभाग के पदाधिकारियों, शिक्षा मंत्री के पास ये अराजकता के बारे में हम जो है आवेदन प्रस्तुत करेंगे और इस पर भी सुनवाई नहीं होगी तो हम आंदोलन का रास्ता अख्तियार करेंगे, हम धरना प्रदर्शन करेंगे और भ्रष्टाचार के विरुद्ध लड़ाई लड़ेंगे।
एक तरफ़ से तमाम विद्यालय में शिक्षक द्वारा पढ़ाया जाता है छात्रों को कि भ्रष्टाचार नहीं करना चाहिए, फिर आपके विभाग में भ्रष्टाचार चरम सीमा पर है। विद्यार्थियों के लिए क्या संदेश देना चाहते हैं आप?
विद्यार्थियों के लिए या शिक्षा जगत से जुड़े लोगों को हम यह संदेश देना चाहेंगे कि ये जो भ्रष्टाचार है वो कृत्रिम है। यह जो है राजनेताओं और सत्ता पदाधिकारियों के गठजोड़ का नतीजा है, जो अस्थायी तौर पर चलने वाला नहीं है। इसके लिए सभी समाज के वर्गों को एक साथ मिलकर शिक्षाविदों को, शिक्षकों को और छात्रों को आंदोलन करना होगा। जो है इस भ्रष्टाचार के खिलाफ हमें धर्म युद्ध करना होगा। अब आवश्यकता आ पड़ी है कि सभी लोग गोलबंद हों और इस व्यवस्था को बदलने के लिए संघर्ष करें।
थैंक यू. आप आज मिले हैं कैमूर जिला के जाने माने शिक्षक गोप गुट के कैमूर अध्यक्ष कामरेड अब्दुल मन्नान शाह से बातचीत।